तुम्हें पता है, लोग इंसानों को तो छोड़ दो, मेरे कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो मुझ पर भी सवाल खड़ा करते हैं। मेरे कुछ बच्चे ऐसे भी हैं कि जो हम भगवानों को भी जात पात में बांट देते हैं। उनको ये समझ नहीं आता है कि बनाने वाला तो एक ही है और उसने सबको एक तरह से ही बनाया है। कभी भी भगवान ने जाति पाति का बंटवारा नहीं किया, कभी भी भगवान ने धर्म का बंटवारा नहीं किया। मैं यूं ही थोड़ी ना कहता हूँ कि सबका मालिक एक, लेकिन मेरे कुछ बच्चे ऐसे हैं जो ये जानते तो हैं लेकिन मानते नहीं हैं, और अपने फ़ायदे के लिए, और मैं फ़ायदा क्या कहूँ, अपने स्वार्थ के लिए खुद मुझे भी बांटने में लगे होते हैं। अपने हिसाब से अपने भगवान बना लेते हैं, अपने हिसाब से अपनी जाति बना लेते हैं, और उसके बाद किस पर इल्ज़ाम लगाते हैं? भगवान पर, कि भगवान ने ऐसा किया है। तुम खुद बताओ, मैं एक बार नहीं हर बार ये पूछता हूँ कि अगर हम अलग-अलग हैं तो फिर हमने इंसानों को एक जैसा क्यों बनाया? हमने इंसानों को एक जैसा ही रूप रंग क्यों दिया? एक जैसी ही शरीर की बनावट क्यों दी? क्यों अलग-अलग नहीं किया? इतना बहुत होता है ये समझाने के लिए, लेकिन मेरे कुछ बच्चों को ये समझ में नहीं आएगा। उन बच्चों को ये भी समझ में नहीं आएगा कि तुम्हारा और मेरा रिश्ता क्या है। वो तो तुम्हारे और मेरे रिश्ते पर भी सवाल उठाएंगे। उठाने देना। और एक बात तुमसे कहता हूँ कि तुम्हें किसी को जवाब देने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें किसी को मेरे और तुम्हारे रिश्ते की सफाई देने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारा और मेरा रिश्ता जितना पवित्र है ये तुम जानते हो और मैं जानता हूँ। इसलिए सिर्फ अपने रिश्ते पर भरोसा करो, विश्वास करो उस पवित्रता पर जिस पवित्रता के साथ हम दोनों एक धागे में बंधे हुए हैं। और इसके अलावा कौन क्या कहता है और कौन क्या सवाल खड़े करता है, कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं है। वक्त अपने आप तुम्हारे और मेरे रिश्ते को एक ऐसे धागे में पिरोया हुआ देखेंगे जिस धागे की डोर बहुत अटूट होगी। वो कितना भी कोई तोड़ना चाहे लेकिन टूटेगी नहीं। तो इसलिए मेरा तुम्हारा रिश्ता किसी के सामने बखानने की ज़रूरत नहीं है। इस रिश्ते को अपने आप सामने आने दो। और मैं तुमसे वादा करता हूँ, ये इतनी पवित्रता के साथ और इतनी अच्छाई के साथ सामने आएगा ना कि लोगों को भरोसा हो जाएगा कि सच में बाप बेटी का रिश्ता भी कुछ ऐसा होता है। और जिस रिश्ते से तुमने मुझे नवाजा है, उस रिश्ते में तुम और मैं दुनिया के सामने अपने रिश्ते को लेकर आएंगे। तुम मुझ पर छोड़ो, मैं लेकर आऊँगा। बस खुश रहो, मुस्कुराते रहो, सदा खुश रहो।